कि अलो गाइस अभी मैं बढोल से आ रहा था तो मैंने यहां पर देखा यह तिरंगा कैसे लड़का हुआ है अगर लोगों को त्रियंगे की जो है वो एहमियत बता ना हो तो प्लीज वो इसको ना लगाएं यह देखिए किस तरह से तंगा हुआ है इसको डंग से लगाएं किसी जगह पर क्योंकि हमारे देश का फ्लैग है यह तो यह देखिए अभी मैं इसको उतार के घर ले जाओंगा अभी देखता है कोई कुछ बोलता है तो अंदरवाइस यह देखिए अभी यह उतरेगा भी नहीं और जाओंगा कि यह था इसको अभी उतरेगा भी नहीं काफी हाईट पे आए तो यह देखिए इधर भी फस गया है इसको किसी तरह से उतारना बढ़ेगा देखता हूं कैसे उतरता हुए कल नीचे हलमेंट उतारता हूं फिर इसको उतार इसे तरह से यह देखिए अभी यह यह या तो मेरे को लकडी लगा के उतारना पड़ेगा मुझे भी जुगारी लगाना पड़ेगा इसको उतागने के लिए दोस्तो इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तो मुझे तो मतलब मैं मेरा हाथ उपर दग नहीं जाएगा तो मुझे तो यह किसी दर से उतारना ही पड़ेगा तो नहीं उतरेगा इसके साथ भी अभी उपर कैसे पहुंचू मुझे भी धंड़े नहीं उतारना करेंगा इसको गाल लेके जाएगा क्यार उतर तो गया पर निच्चे नहीं गिरने दोंगा इसको अगर इनको अगर इनको तिरंगे की एहमेत ना पता हो तो फ्लैक को ऐसे लगाया ना करें अभी मैं इसको फोल्ड करके घर ले जाओंगा और सेफटी से रखोंगा अपने पास मतलब ऐसा नहीं है कि लोगों को पता नहीं है अब लोग फेभी ऐसा करते हैं अब यह देखिए अभी मैं इसको घर लेके जाओंगा बैग में डाल के और घर पे इसको सई से रखोंगा तो अगर आपके आसपास भी ऐसे किसी ने फ्लैग लगा गया रखाओ तो आप इसको उतार के अपने पास रख सकते हो ताकि यह हमारे देश की जो है वो शान है तिरंगा तो चलिये अभी घर चलते है तो गाइस अभी आगया हुँ ने घर और जो फ्लैग मैंने फ्लैग की यह एहां पर मेरे पास है यह देखिए इसका मैंने अच्छे से तैर लगा दिया है जैसे हमारे नेशनल फ्लैग को तैर लगाते है यह इस तरह से यह देखिए तो अभी मैं इसको अपने जो मेरे flags है तीन flag मेरे पास already पड़े हुए उन flag की collection में मैं इस चोथे flag को add कर दूँगा तो यह देखिए मेरे तीन flag already पड़े हुए है यहाँ पर यह देखिए यह एक और यह दो और फीन तो यह fourth flag को भी मैं यहाँ पर रख दूँगा तो यह मेरी custody में बागया है अब मैंने इसको सई से रख दिया है अपने पास तो दोस्तों मैं आपको भी यही कहना चाहता हूँ कि अगर आपके आसपास भी आपको कोई ऐसा flag दिखे कि जो बाहर ऐसे ही टंगा हो या हूल्टा टंगा हो या कोई फट गया हो तो आप उसको घर ले आए और अपने पास सेफटी से उसको रख दे तो आज की वीडियो को मैं यहीं पर खतम कर रहा हूँ थैंक यू